कि मैं यहां कि अभी इस कार्कम में भव्य प्रस्तुदि देने वाले कि सभी कलाकारों की भी सराना करता हूं कि बंदुगों मैं आज याद कर रहा हूं कि बंगलादेश के उन लाखों बेटे बेटियों को जिनों ने अपने देश अपनी भाशा अपनी संस्कृति के लिए अंगिनत अत्याचार सहें अपना खूंदिया अपनी जिन्दगी दाव पर लगा दी मैं आज याद कर रहा हूं मुक्ति जुद्धों के सुर्वीरों के मैं आज याद कर रहा हूं शहीत दिरेंद्र नाद बत्तों को शिच्छावीत रौफिक उतिन एहमद को भाशा शहीत सलाम रौफिक बरकत जब्बार और शाफिवुर जी को मैं आज भारतिय सेना के उन्वीर जमानों को भी नमन करता हूं जो मुक्ति जुद्धों में मंगला देश के भाई बेहरों के साथ खड़े हुए थे जिन्होंने मुक्ति जुद्ध में अपना लहू दिया अपना बनिदान दिया और आजाज मांगा देश के सपने को साकार करने ने बहुत बड़ी भूमिका निवाई फिल मार्सल, सैम मानेशा, जनरल अरोरा, जनरल जेकर, लांस नायक अलबर्ट एका, ग्रूप कैप्टन चन्दन सी, कैप्टन मोहन नारेंड राउस सामंत, ऐसे अंगिलेट कितने ही वीर हैं, जिनके नित्रुत्व और साहज की कधाएं, हमें प्रेरित करती है, बांगा देश सरकार भारा, इन वीरों की स्मृति में, आशुकों में, वार मेमोरियल समर्पित किया गया है, मैं इसके लिए, आपका अभार रेक्त करता हूँ, मुझे खुशी है, कि मुक्ति जुद्धों में सामील, कई भार के सैनी, आज विशेश का रुप से, इस कारकम में, मेरे साथ उपस्तित भी हैं, बंगला देश के मेरे भारी और बहनों, यहां की नौजवान पीड़ी को, मैं एक और बात याद कराना चाहूंगा, और मेरे गर्मों के साथ याद दिलाना चाहूंगा, बंगला देश की आज़ादी के लिए संगर्ष में, उस संगर्ष में सामील होना, मेरे जीवन के भी, पहले आंदोलोनों में से एक था, मेरी उम्रा बीस-बाइस साल रही होगी, जब मैंने और मेरे कई साथों ने, बंगला देश के लोगों की आज़ादी के लिए सत्यांगर्ष किया था, बंगला देश के आज़ादी के समर्थन में, तब मैंने गिरप्ता नहीं भी दी थी, और जेल जाने का उसर भी आया था, यानि बंगला देश के आज़ादी के लिए जितनी तड़प इधर थी, उतनी ही तड़प उधर भी थी, यहाँ पाकिस्तकान की सेना ने, जो जदन अप्राज और अत्याचार किये, वो तस्विरें विच्छित करती थी, कई दिन तक सोने नहीं देती थी, गोविन्दो हन्दर जी ने कहां था, एक शागोर, एक शागोर रोक्तेर बिदिम होए, बंगलार शाधिन अंता, आंले जहरा, आमराथ तोमादेर भूलबोना, आमराथ तोमादेर भूलबोना, यानि, जिनों ने अपने रत के सागर से, बंगलादेश को आजाधी दिलाई, हम उन्हें भूलेंगे नहीं, हम उन्हें भूलेंगे नहीं, बंदुगोर, एक नरंकुछ सरकान, अपने ही नागरिकों का, जन सम्हार कर रही थी, उनकी भाशा, उनकी आवाज, उनकी पहचान को कुचल रही थी, आपरेशन सर्च लाइट की उस कुरूरता को, दमन और अत्याचार के बारे में, विश्व में उतनी चर्चा नहीं की है, जितनी उसकी चर्चा होनी चाहिए, बंदुगों, इन सक्ते बीच, यहां के लोगों, और अंभारतियों के लिए, आशा की किरंथे, बंग बंदु सेख मुझबुर्रमान, बंग बंदु के होसले ने, उनके नित्रुत्वने यह तय कर दिया था, कि कोई भी ताकत, कोई भी ताकत, बंगलादेश को गुलाम नहीं रख सकती, बंग बंदु ने खिया था, एबारेर, एबारेर संग्राम, आमादेर मुक्तिर संग्राम, एबारेर संग्राम, साजिनोतार संग्राम, इस बार संग्राम मुक्ति के लिए है, इस बार संग्राम आजादी के लिए है, उनके नित्रतों में यहां के सामान ने मान भी पुरुष हो यस्त्री हो किसान नवजवान जिक्चर कामगा सब एक साथ आकर मुक्ति वाहिनी बन गई और इसलिए आज का यह उसर मुझिल बॉर्षे बॉंग बॉंदू के वीजन उनके अदर्शों उनके सांस को याद करने का भी दीन है यह समय चिरोवित्रोही को मुक्ति जुद्रों की भावना को फिर से याद करने का समय है बंदुगुम बांगलादेश के स्वाधिन्ता थंगराम को भारत के कौने कौने से हर पार्टी से समाज के हर वर्ग से समर्थन प्राप्त था तत्कालिन प्रधान मत्री स्रीमती इंद्रा गांधी जी के प्रयास और उनकी महत्वकुन भूमी का सर्व विजित है उसी दोर में 6 दिसम्बर 1971 को अटल भी हरिवाजपाई जी ने कहा था हम न केवल मुक्ति संग्राम में अपने जीवन की आहूती देने वालों के साथ लड़ रहे हैं लेकिन हम इतिहास को एक नई दिशा देने का भी प्रयात कर रहे हैं आज मांगला देश में अपनी आजादी के लिए लड़ने वालों और भारतिये जवानों का रख साथ साथ बह रहा है यह रख तक ऐसे समंदों का निर्मार करेगा जो किसी भी दमाव से तूटेंगे नहीं जो किसी भी कुट निती की का शिकार नहीं बढेंगे हमारे पुर्व राश्पति प्रणव मुखर जीजें प्रणवदा ने कहा था बॉंग बंदू को उन्होंने एक टारलेस स्टेश्मेंट कहा था उन्होंने कहा था कि सेख मुझमिर रह्मान का जीवन धैरिया प्रतिवत्यता और आत्मस्यम का प्रतीख है मौंदुगों ये एक सुखत से योग है कि मंगला देश के आजादी के 50 वर्ष और भारत की आजादी के 55 वर्ष का पड़ाव एक साथ ही आया है हम दोनों ही देशों के लिए 21 सदी में अगले 25 वर्षों की आत्रा बहुत ही महत्तफून है हमारी विरासत भी साजी है हमारा विकान भी साजा है हमारे लक्स भी साजे है हमारी चुनोतियां भी साजी है हमें याद रखना है कि व्यापार और उद्योगव है जहां अमारे लिए एक जैसी संभावना है तो आतंकवाद जैसे समान खत्रे भी है जो सोच और सक्तियां इस प्रकार की अमानविय घट्नाओं का अंजाब देती है वो अब भी सक्रिय है हमें उनसे सावधान भी रहना चाहिए और उनसे मुकाबला करने के लिए संगठित भी रहना होगा हम दोनों ही देशों के पास लोग तंत्र की ताकत है आगे बढ़ने का स्पस्त भीजन है भारत और मंगलादेश एक साथ मिलकर आगे बढ़े इस पूरे छेत्र के विकात के लिए उतना ही जरूरी है और इसलिए आज भारत और मंगलादेश दोनों ही देशों की सरकारे इस सम्वेदन सिर्था को समझ कर इस दिशा में सार्थक प्रयास कर रही हमने दिखा दिया है कि आपसी विश्वास और सयोग से हर एक समाधान हो सकता है हमारा लैंड बाउंडरी अगिर्मेंट भी इसी का गवाँ है कोरोना के इस कालखंड में भी दोनों देशों के बीच बहतरीन तानमेल रहा है हमने सार कोविट फंड के स्थाप्रा में सयोग किया अपने हिउमन रिसोर्स की ट्रेनिंग में सयोग किया भारत को इस बात की बहुत खुशी है कि मेड इन इंडिया वैक्सिन्स बंगलादेश के हमारे बहनों और भाईयों के काम आ रही है मुझे आध है वो तस्वीरे जबी साथ 26 जन्वरी को भारत के गणतंत्र दीवस पर बांगलादेश आम फोर्सिस के कि ट्राइ सर्विस कंटिजंट ने शोनो एक्टी शोनो एक्टीर मुझी बोरे थेके इस धून पर दिल्ली में परेड की थे भारत और मंगलादेश का भविश सद्वाओं भरे आपसी विश्वात भरे ऐसे ही अंगरित पलों का इंतजार कर रहा है साथियों भारत मंगलादेश के समंदों को मजबूत करने के लिए दोनों ही देशों के यूथ में बहतर कनेक्ट की भी उतना ही आवश्यक है भारत बंगलादेश समंदों के पचास वर्ष के अवसर पर मैं बंगलादेश के पचास एंट्रपिनर्स को भारत आमंत्रित करना चाहूंगा ये भारत आए हमारे स्टांट आप और इरोवेशन एकोसिस्टिन से जुड़े वेंचर केपिटालिस से मुलाकाँच करे हम भी उनसे सिखेंगे उन्हें भी सिखने का अवसर मिलेगा मैं इसके साथ साथ बंगलादेश के युवाओं के लिए सुबर्नो जेन्ती स्कॉलर्शिप की गोशना भी कर रहा हूँ साथियों बंग बंदु सेख मुजीबर रह्मान जी ने कहा था बंगलादेश इतिहां से शाथिन राष्ट्रों हिसे बेटिके ठाक बे बंगलादेश को दबा करके रख सके बंग बंदु का ये उद्गोश बंगलादेश के अस्तित्व का विरोध करने वालों को चेतावनी भी थी और बंगलादेश के सामर्थ पर विश्वाथ भी था मुझे खुशी है कि सेख हसिनाजी के नेत्रुतों में बंगलादेश दुनिया में अपना दम खम दिखा रहा है जिन लोगों को बंगलादेश के निर्माण पर एतराथ था जिन लोगों को बंगलादेश के अस्तित्व पर अशिक्ता थी उन्हें बंगलादेश ने गवलत शाबित किया है साथियों हमारे साथ काजी नजरों इसलाम और गुर्देव रवेनराथ ठाकुर की समान विरासत की प्रेयना है गुर्देव ने कहां था काल नहीं आमादेर हादे कारा कारी को रेताई शबे मिले देरी कारोन ही शहे को भूर यानि हमारे पास गवानिर के लिए समय नहीं है हमारे पास बढ़लाव के लिए आगे बढ़ना ही होगा अब हम और देर नहीं कर सकते ये बार भारत और बंगलादेश दोनों पर समान रुपसे लाबू होती है अपने करोडों लोगों के लिए उनके भविश्य के लिए गरीवी के खिलाप हमारे युद्ध के लिए आतन के खिलाप लड़ाई के लिए हमारे लक्ष एक है इसलिए हमारे प्रयाद भी इसी तरह एक जुट होने चाहिए मुझे विश्वास है भारत बंगलादेश मिलकर तेज गती से प्रगति करेंए मैं एक पार फिर इस पामन परवपर बंगलादेश के सभी नागरीकों को अनेक अनेक सुबकामनाय देता हूँ और रिदय से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ भारत बंगलादेश मौइतरी चिरोजी भी हो इनी सुबकामनाओं के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ जोए बंगला जोए हिन